कैसे हो आप सब लोग? आशा करता हूँ बढ़िया ही होगे। चलिए दोस्तों, आज का क्वेश्चन आंसर सेशन हम स्टार्ट करते हैं। कल कुछ कारण की वजह से हमने क्लास को अच्छे से कंटिन्यू नहीं कर पाए due to network issues. So दोस्तों, आज उसी को ही हम स्टार्ट करेंगे। चलिए दोस्तों, वन बाय वन सभी क्वेश्चन को करेंगे। ओके, और आज से दोस्तों आपका IIT jam का क्वेश्चन पैटर्न स्टार्ट होने वाला है, क्योंकि हम ऑलरेडी करीब करीब ट्वेंटी फाइव से ज़्यादा दिन बीएचयू का क्वेश्चन कर चुके हैं और सभी क्वेश्चन को हम अटेम्प्ट कर चुके हैं। सो, अभी टाइम आ गया है दोस्तों IIT jam के जो एमसीक्यू पैटर्न के क्वेश्चन आ रहे हैं, इन सभी क्वेश्चन को हम डिस्कशन करेंगे। तो आप बेटा जल्दी से जल्दी लाइव आ जाओ, बहुत ही मज़ा आने वाला है, क्योंकि आज हम जाम के क्वेश्चन से डिस्कशन सेशन को बहुत ही जल्दी स्टार्ट करने वाले हैं। ओके, तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का पहला क्वेश्चन। और जित, जितने भी जानते हो बीएचयू और जाम में जो क्वेश्चन आते हैं बेटा, क्या होता है कि मतलब कि बीएचयू में टॉपिक वाइज आते हैं। पहले मिनरलोजी सेक्शन का डाल दिया कुछ क्वेश्चन, ओके, देन उसके बाद कुछ क्वेश्चन आएंगे मतलब कि आपका स्ट्रक्चरल Geology का, बट यहाँ पे थोड़ा मिक्स वेराइटी क्वेश्चन आएंगे, कुछ एमसीक्यू आएंगे जो कि बहुत ही लेवल होगा उनका इजी टू मॉडरेट और थोड़ा मिक्स वेराइटी होगा। यहाँ पे आपको एक साथ मिनरलोजी भी देखने को मिलेगा, एक साथ पैलेंटोलॉजी भी देखने को मिलेगा। सो क्वेश्चन थोड़ा सा मतलब कि वेट कर लेना, ओके, मतलब सोचना जरूर। और यहाँ पे क्वेश्चन करने मतलब कि थोड़ा आपका कंसंट्रेशन चाहिए यहाँ पे ज़्यादा, और कुछ नहीं दोस्तों। ओके, क्योंकि यहाँ पे टॉपिक वाइज क्वेश्चन नहीं पूछ रहा है, एक बार पैलेंटोलॉजी से तो दूसरे बार आपका मतलब कि मिनरलोजी से। सो यहाँ पे आपका क्या चाहिए बेटा, कंसंट्रेशन बहुत ही चाहिए। ओके, सो नेक्स्ट हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, which among the following planet has highest number of non satellite. यहाँ पे नॉन सैटेलाइट के बारे में पूछा गया है। Which of the following planet has highest number of non satellite. पहले आपको याद रखना है सैटेलाइट कौन सा प्लैनेट में सबसे ज्यादा वाले हैं। पहले जो हमारा प्लैनेट होते हैं ना, सबसे ज्यादा एक्चुअली जो आउटर मोस्ट प्लैनेट होते हैं, जो गैसियस रिच प्लैनेट होते हैं, उनमें बहुत ही आपको ज्यादा देखने को मिल जाएगा, जितने भी आउटर मोस्ट प्लैनेट होते हैं। ओके, क्योंकि उनका मतलब कि जो बॉडी स्ट्रक्चर है टोटली ग्लासियस, गैसियस होता है, और जो इनर प्लैनेट होते हैं ना, यहाँ पे आपको बहुत ही लेस नंबर ऑफ प्लैनेट देखने को मिलेगा। बहुत ही मतलब कि जैसे आप मर्क्यूरी को बात कर लिए तो वहाँ पे आपको प्लानट देखने को ही नहीं मिलेगा। जितना आप सन से दूर जाओगे प्लानट जो सैटेलाइट अमाउंट बढ़ता हुआ जाएगा। Okay, so generally outer most cell मतलब कि आउटर मोस्ट सोलर सिस्टम में आउटर प्लानट जितने भी होते हैं वहाँ पे बेटा आपका सैटेलाइट अमाउंट बहुत ही ज्यादा रहेगा। सो, यहाँ पे राइट आंसर क्या आएगा बेटा? मार्स। मार्स में आपको पता है Phobos and Deimos are the two satellite. Uranus, yes this is outer planet, यहाँ पे आपको सैटेलाइट मोर देन बहुत ही ज्यादा, मैं सटीक आंसर नहीं दे रहा हूँ बट बहुत ही ज्यादा देखने को मिलेंगे। चार मतलब कि प्लानेट याद रख लो, एक होता है जुपिटर, एक होता है सैटर्न, एक होता है यूरेनस एंड नेपच्यून। ये चार प्लानेट में बेटा बहुत ही ज्यादा आपको सैटेलाइट देखने को मिलेंगे क्योंकि ये सभी प्लानेट गैसियस प्लानेट है। ये सभी प्लानेट बेटा क्या है बेटा, हमारा गैसियस प्लानेट है। तो the right answer will be Uranus. Okay, right answer will be Uranus. So next question हम आएँगे बेटा, identify the mineral which has specific gravity greater than 5. The specific gravity is here is what greater than 5 and hardness is less than 3. दोस्तों ये सब क्वेश्चन आराम से अटेम्प्ट करने के लिए आपको कुछ टॉपिक पढ़ना पड़ेगा। आप ओपन कर लेना अपना कौन सा बुक, केएम बांगर, जो कि बहुत ही फेमस बुक है। ओके, नीचे डिस्क्रिप्शन पे भी लिंक दिया है, अगर नहीं है तो आप जाके उस को विजिट कर के आप बाई आउट कर सकते हो। ओके, तो हमारा बुक ओपन करना बेटा हमारा केएम बांगर। ओके, पीडीएफ भी मिल जाएगा। बांगर, केएम बांगर का बेटा 113 से 119 पेज तक आपको बेटा यहाँ पे थोड़ा पढ़ना पड़ेगा केएम बांगर का। तो यहाँ पे क्या दिया गया है कि सभी जो इकोनॉमिक मिनरल जो इंपॉर्टेंट होते हैं, जैसे कि आयरन हो गया, जैसे कि आपका मतलब कि कॉपर हो गया, सभी का बेटा इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी, फिजिकल प्रॉपर्टी के बारे में दिया गया है। इसको अगर आप रट लोगे, 6 पेज का ही है, ओके, 20-30 मिनरल होंगे तो रट लेना, तो डेफिनेटली IIT jam का सभी क्वेश्चन को कर पाओगे। ओके, सो यहाँ पे देखो बेटा स्पेसिफिक ग्रेविटी कितना दिया गया, दिया गया है, greater than 5 and hardness is less than 3। It gives what? It gives barite. Barite का बेटा स्पेसिफिक ग्रेविटी सही है, हार्डनेस बेटा थोड़ा सा यहाँ पे डिफर होगा। ओके, इसका ग्रे स्ट्रेक नहीं आपको देखने को मिलेगा। नेक्स्ट है स्पैलेराइट। स्पैलेराइट तो सही है, स्पेसिफिक ग्रेविटी भी ग्रेटर देन 5, बट बेटा हार्डनेस थोड़ा 4 से 5 होता है स्पैलेराइट, याद रखना। ग्राफाइट, ग्राफाइट भी हार्डनेस उसका कम ही रहता है, बट ग्राफाइट का जो, ग्राफाइट का जो बेटा हमारा स्ट्रेक रहता है, क्या रहता है बेटा ग्राफाइट का स्ट्रेक थोड़ा सा ब्लू रहता है।
ओके, सो इसके लिए बेटा हमारा राइट आंसर क्या आ जाएगा बेटा? गैलेना। तो अगर आप यहाँ से डायरेक्टली यहाँ पे यहाँ से बेटा पूछ रहा है, सो डायरेक्टली आप क्वेश्चन को आराम से अटेंड कर सकते हो अगर उस टॉपिक को आपने थोड़ा सा देख लिया। ओके, जाम से पहले या एग्जाम, कोई भी एग्जाम से पहले 113 पेज से लेके 119 तक, ओके 119 तक अगर आप कर लोगे तो डेफिनेटली आप ये सारे जितने भी क्वेश्चन, एक दो क्वेश्चन डेफिनेटली आएंगे। ओके, तो डेफिनेटली आप इसको कर पाओगे। सो नेक्स्ट है क्या हमारा, a unit which is semi permeable and does not yield any significant quantity of ground water is called. बेटा देखो, एक सेमी परमिएबल यूनिट मतलब कि वाटर थोड़ा सी, मतलब कि वाटर थोड़ा सा ही पास कर रहा है and it doesn't yield any significant, इतना ज्यादा भी नहीं हो रहा है, तो मतलब कि वहां पे पोरोसिटी है और थोड़ा सा लेस परमिएबिलिटी आपको देखने को मिलेगा। तो इसको अगर परमिएबिलिटी नहीं होगा तो उसको हम क्या बोलते हैं बेटा? Aquiclude. Okay, porous plus impermeable को क्या बोलते हैं? एक्विक्लूड। एक्विफर का मतलब क्या है बेटा? Porous plus permeable. Okay, but aquitard का मतलब क्या होता है? पोरोसिटी उस रॉक पे रहेगा बट बेटा सेमी परमिएबल, मतलब कि इतना अच्छे से बेटा वाटर मूवमेंट नहीं रहेगा, जैसे कि सैंडी क्ले। ओके, एक क्ले बॉडी में थोड़ा सा सैंडी परसेंट रह जाता है तो वहां पे बेटा ठीक से पोरोसिटी परमिएबिलिटी आपको नहीं देखने को मिलेगा। So the right answer will be aquitard. A semi permeable and doesn't yield any significant quantity of ground water is called what? Aquitard. Aquitard is the right answer. याद रखना इस क्वेश्चन को। हम नेक्स्ट देखेंगे, नेक्स्ट सेडिमेंटोलॉजी से, मतलब कि आपको सभी टॉपिक से एक एक क्वेश्चन यहाँ पे पूछे, पूछे जा रहे हैं। तो बेटा IIT jam के लिए सभी टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जितने भी आप टॉपिक देख रहे हो ना, जैसे कि जनरल Geology से लेके आपका मतलब कि, अ, जियोमॉर्फोलॉजी तक, स्ट्रक्चरल Geology से लेके आपका पैलेंटोलॉजी तक, सभी टॉपिक बेटा यहाँ पे बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो थोड़ा सा इन सभी टॉपिक को बेटा प्रैक्टिस करना आपको डेफिनेटली पड़ेगा। ओके, जाम से पहले तो आपको दो चार बार, तीन चार बार, दस बार रटना ही पड़ेगा बेटा सब कुछ। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, a sandstone with less than 15% of matrix content is known as what? एक सैंडस्टोन होता है बेटा, कोई भी सेडिमेंट्री रॉक पे आप देखने को क्या मिलेगा? मैट्रिक्स देखने को मिलेगा। चाहे तो मैट्रिक्स बेटा ज्यादा रहेगा या तो कम रहेगा। अगर मैट्रिक्स कहीं से भी, मैट्रिक्स बेटा कहीं पे आपको ज्यादा ही देखने को मिल रहा है, इसका मतलब बेटा क्या है? मैट्रिक्स अगर ज्यादा देखने को मिल रहा है इसका मतलब यही है बेटा, इसको हम वेक बोलते हैं, वेक उसका सफिक्स आएगा। बट मैट्रिक्स जब बेटा कम मिल देगा तो इसको हम क्या बोलेंगे? आरेनाइट। सो यहाँ पे बेटा क्या है? Sandstone with less than 15% of matrix content is known as what? Arenite is the right answer. So यहाँ पे बेटा क्या होगा? आरेनाइट आपका राइट आंसर आ जाएगा। ओके, सो बस आरेनाइट ये सही कर लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा, which of the following mineral deposit is formed exclusively by surface geological process? इनमें से आपको बहुत सारे प्रोसेस, वेदरिंग इरोजन प्रोसेस देखने को मिल जाएंगे। मेनली सरफेस Geological प्रोसेस के कारण बेटा अर्थ में एक बहुत ही अच्छा मिनरल डेवलप होता है जो कि बहुत ही रिक्वायर होता है अभी। वो क्या होता है बेटा? बॉक्साइट। क्योंकि आपको पता है, अ, जो material bauxite generally develop by, uh, basaltic origin कुछ बॉक्साइट होते हैं, और उड़ीसा में जो बॉक्साइट आपको देखने को मिल रहा है बेटा क्या है? खोंडालाइट ओरिजिन। आपको पता है हमारा ईस्टर्न घाट एरिया पे बहुत सारे खोंडालाइट लेटराइट देखने को मिलता है। तो लेटराइट क्या होता है वहां पे बेटा एल्यूमिनियम कंटेंट रहता है। तो बारिश के कारण जो हैवी मटेरियल होता है लीचिंग के कारण बेटा वो नीचे चले जाते हैं, जैसे कि S I, L, M G, F E, जितने भी भारी मटेरियल होते हैं ना वो नीचे चले जाते हैं, और एल्यूमिनियम बेटा अर्थ के सरफेस के ऊपर ही रह जाता है। इसी के वजह से एल्यूमिनियम जो अर्थ के सरफेस के ऊपर मिल रहा है बेटा वो ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करके L two O three, L two O three और बारिश तो हो रहा है, एच टू ओ एड कर लो, ये बेटा आपको मटेरियल मिल जाएगा। इसको आप क्या बोलते हो? बॉक्साइट बोलते हो। तो यहाँ पे क्वेश्चन क्या पूछा है, which of the following mineral deposit is formed exclusively by surface geological process. Surface geological मतलब कि जियोमॉर्फोलॉजिकल प्रोसेस आप कह सकते हो। तो the right answer will be D, bauxite is the right answer. थोड़ा सा चेक कर लेना। ओके, सभी टॉपिक से बेटा यहां से क्वेश्चन आ रहे हैं, तो थोड़ा सभी टॉपिक को यहाँ पे हमें देखना है और हमें सीखना है कैसा कैसा यहाँ पे क्वेश्चन आ रहा है। मैक्सिमम कॉन्सेप्ट बेस आएगा बेटा। ओके, और थोड़ा सा मतलब कि दिमाग में रहने, रहने वाला भी क्वेश्चन जो कि आपको रटना पड़ेगा, बेसिक क्वेश्चन, बट इतना भी नहीं। ओके, देन नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम आएंगे, ग्राफिक टेक्सचर के बारे में यहाँ पे बेटा पूछा गया है। सो ग्राफिक टेक्सचर बेटा क्या है? Graphic texture is indicate generally eutectic, जो कि क्वार्ट्ज फेल्डस्पार के बीच में दोनों डिफरेंट टाइप ऑफ कंपोजिशन के बीच में आपको देखने को मिल रहा है। इसको हम क्या बोलते हैं बेटा? ग्राफिक टेक्सचर। जैसे कि एग्जांपल मैं बताना चाहूंगा कि ग्राफिक ग्रानाइट, वहां पे बेटा आपको बहुत ही अच्छे से ग्राफिक टेक्सचर देखने को मिल जाएगा। Okay, see the, the right answer will be eutectic crystallization, not crystal settling, not magma mixing. Okay, इसको तो हम एसिमिलेशन बोलते हैं ना, मैग्मा मिक्सिंग को। So the right answer will be eutectic crystallization. बेटा जनरली आपको ऐसे भी क्वेश्चन आराम से पता लग जाएगा कि बेटा ग्राफिक टेक्सचर बोला है, मतलब कि किसी ना किसी रॉक पे तो टेक्सचर दिखेगा ना, तो यहाँ पे मैग्मा मिक्सिंग पे कैसे हो सकता है, तो इस ऑप्शन तो कट हो जाएगा ना। मैग्मा मतलब मैग्मा पे कभी टेक्सचर देखने को मिलेगा क्या? नहीं ना बेटा। ओके, सो ऐसे ही करके कभी-कभी क्या होता है आपको भी क्वेश्चन का आंसर मालूम नहीं होता है, लेकिन आपका अगर कॉन्सेप्ट स्ट्रॉन्ग है ना देन डेफिनेटली आप ऑप्शन से भी आंसर निकाल सकते हो। ओके, सो अपने अंदर एक कॉन्फिडेंस रखना पड़ेगा। ओके, So which of the next question चलते हैं बेटा। Which of the following is not a form of isometric system. Okay, कल भी इस क्वेश्चन को डिस्कशन किए थे, बट ड्यू टू मतलब कि लैक ऑफ नेटवर्क, सो हमने अच्छे से कर नहीं पाए बेटा। So right answer will be rhombohedron. Okay, the right answer will be rhombhedron. कल इसका कॉन्सेप्ट भी थोड़ा बहुत बता दिया था। ऑक्टाहेड्रॉन प्योरली क्यूबिक है, टेट्राहेड्रॉन भी, ट्रापिजोहेड्रॉन भी, but this one is not belongs to isometric cubic form. Okay, so then हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे आएँगे। हाँ, मैंने तो चाहता नहीं था कि अभी से ही आपको पैलेंटोलॉजी का डिस्कशन करवाऊं, बट क्या करें, दो तीन क्वेश्चन थोड़ा सा, ये पैलेंटोलॉजी का भी क्वेश्चन नहीं है बेटा, आपका टाइम स्केल से, Geological टाइम स्केल याद रखना। हर साल एक क्वेश्चन Geological टाइम स्केल का इवोल्यूशन से दोस्तों डेफिनेटली बेटा पूछेगा। ओके, तो Geological इवोल्यूशन टाइम स्केल में कब क्या कैसे हुआ था थोड़ा सा देख लेना। ओके, और टाइम स्केल को पूरा याद रख लेना। जो आई यू जी एस वाला, जो हमारा अमेरिकन वाला टाइम स्केल है ना, वो जो इंटरनेशनल स्टैटिस्टिक यूनियन, उनसे थोड़ा सा वेरीफाई कर लेना जो भी आपके पास, अ, Geological टाइम स्केल है, क्योंकि वो प-, पुराना वाला है, अभी थोड़ा बहुत चेंजेस हुआ है, इयोन में, एरा में थोड़ा सा चेंजेस हुआ है, थोड़ा सा उसके साथ वेरीफाई कर लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following group of fossil become extinct in the Permio, Permio-Triassic boundary? Permian Triassic boundary earth में एक बहुत ही बड़ा मेजर एक्सटिंक्शन इवेंट था दोस्तों, क्योंकि फॉर द फर्स्ट टाइम हमारा इतना ज्यादा फॉसिल भी नहीं थे, about more than 90% of fossil extincted that time. Okay, so यहाँ पे बेटा हमारा टोटल एक्सटिंक्शन किसके साथ हुआ था बेटा? ट्राइलोबाइट, क्योंकि ग्राप्टोलाइट थोड़ा बहुत बच गया था, अमोनाइट मतलब कि एडियाकैरियन तो बेटा और उससे पहले ही एक्सटिंक्ट हो चुका था। ओके, मतलब कि ये आप कह सकते हो बेटा, प-, मतलब कि आप प्रोटोजोइक, ऊपर प्रोटोजोइक के टाइम पे भी, टाइम से ही ये एक्सटिंक्ट हो गया था। But the right answer will be Permio Triassic boundary पे बेटा Triassic, sorry trilobite is the fossil that extincted at that time. Okay, so याद रखना ये क्वेश्चन बहुत बार पूछता है, एग्जाम में पूछता है, क्योंकि ट्राइलोबाइट एक इंडेक्स फॉसिल होता है। इंडेक्स फॉसिल का बेटा मतलब क्या है? The fossil which has greater areal distribution और larger geographic distribution in a short period of time. तो पर्मियन जो पालियोजोइक एरा होता है ना, पालियोजोइक एरा में हमें ट्राइलोबाइट ही देखने को मिलता है दोस्तों। ओके, ट्राइलोबाइट ही बेटा आपको देखने को मिलेगा। So the right answer will be trilobite. आप हिमालयन जाओगे, देहरादून के ऊपर आप काम करोगे तो डेफिनेटली आपको only, uh, brachiopod, trilobite, trilobite, brachiopod ऐसे ही देखने को मिलेगा बेटा, क्योंकि वो पालियोजोइक का मतलब कि पालियोजोइक सक्सेशन, uh, का एनवायरनमेंट है। ओके, सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, arrange the following granitoid bodies in order to, in order of their decreasing age. ऐसा क्वेश्चन डेफिनेटली पूछेगा, तो इसको रटने के लिए आपको बता चुका था कि स्ट्रेटिग्राफी का जो नाइन मतलब कि 18 टेबल आपको बता चुका था ना, उसको थोड़ा बहुत याद रखने का। ओके, तो आपको पता है जब आप, अ, प्री कैम्ब्रियन Geology पढ़ रहे होगे तो वहां पे बेटा आपको सिंहभूम ग्रेनाइट मिलेगा, Singhbhum granite. Okay, about, uh, more than 2500 million years. Okay, then बेटा आपका मिलेगा क्या, उसके बाद आपका धरुआर में top of the Dharwar formation में आपको क्लोज प्लेट ग्रानाइट देखने को मिलेगा। Close plate granite about 2300 million year, okay sorry not 23, 2100 आसपास लगभग, थोड़ा सा मेरा मिस्टेक हो रहा है। ओके, सिंहभूम का बेटा क्या है, थोड़ा पहले फॉर्मेशन हो रहा है, देन बेटा उसके साथ साथ आपका क्लोज प्लेट। और बेटा हमारा दिल्ली के ऊपर हमारा एरिनपुरा ग्रानाइट है, दिल्ली बेसिन के ऊपर बेटा हमारा क्या है, एरिनपुरा ग्रानाइट है। ओके, सो पहले आ जाएगा हमारा Singhbhum granite, Singhbhum granite, then आ जाएगा हमारा क्लोज प्लेट, देन पी, और लास्ट में तो लद्दाख हिमालयन के टाइम पे। सो ये देख लो बेटा हमारा C will be the right answer, R Q P S. Okay, R Q P S, this one is the right answer. Next question पे आ जाओ बेटा, व्हिच ऑफ द ब्राकियोपोड, थोड़ा सा पैलेंटोलॉजी का एक दो क्वेश्चन तो इसीलिए थोड़ा सा आपको याद रखना पड़ेगा। ये बेटा अनंतरम बुक में ही मिल जाएगा, और अमलदास गुप्ता, अमलदास गुप्ता बुक थोड़ा सा पढ़ लेना। ओके, क्वेश्चन देखो, बहुत ही बेसिक सा सवाल, direct question from Amaldas Gupta से ही आया है। Which of the following brachiopod genera, और लिविंग फॉसिल का एग्जाम्पल से ही आया है direct. Okay, which of the following brachiopod genera is considered as a living fossil. Living fossil का मतलब क्या है बेटा, जो कि पहले मिल रहा था और अभी भी बेटा मिल रहा है, इसको हम क्या बोलते हैं, लिविंग फॉसिल। स्पिरिफर तो बेटा नहीं मिलता है, ओके, प्रोडक्टस भी नहीं मिलता है। So the right answer will be Lingula. Lingula is the right answer, it is the true living fossil. Now ये डायरेक्ट एग्जांपल से ही पूछा गया है दोस्तों। सो डायरेक्ट थोड़ा बुक को पहले पढ़ लेना, उसके बाद डेफिनेटली बहुत ही अच्छा कर सकते हो बेटा। सो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, डायग्रामेटिक क्वेश्चन आपको डेफिनेटली पूछेगा IIT jam में, ओके, हर साल। सो नेक्स्ट क्वेश्चन हम आएंगे, in a given figure 1 2 3 IV denoted, 1 2 3 4 denoted the plate tectonic setting, mid oceanic ridge M, island arc is I, continental arc is C, rift zone is R. तो यहाँ पे मैं एक पेन बेटा यहाँ पे आपको बताना चाहूंगा कि आपको आप ही खुद बताओ बेटा टू आई क्या है बेटा आपका मिड ओशनिक रिज है। ओके, ये देखिए दोस्तों एक कॉन्टिनेंटल प्लेट है, यहाँ पे बेटा आपका मतलब कि ब्लॉक माउंटेन डेवलप हुआ है और यहाँ पे रिफ्टिंग एक्टिविटी बेटा डोमिनेट है, तो रिफ्टिंग। ओके, और नेक्स्ट आप देख सकते हो यहाँ पे बेटा एक प्लेट सबडक्ट कर रहा है, यहाँ पे बेटा आप देख सकते हो एक प्लेट बेटा यहाँ पे सबडक्ट कर रहा है और ये कुछ यहाँ पे माउंटेन डेवलप हो रहे हैं। ओके, यहाँ पे भी वही सेम है, यहाँ पे भी बेटा वही सेम है। तो यहाँ पे भी बेटा एक प्लेट सबडक्ट कर रहा है और यहाँ पे कुछ माउंटेनियस डेवलप हो रहे हैं। सो इसको आप क्या बोलोगे बेटा, इसको आप बोलोगे क्या बोलोगे, आइलैंड आर्क।
अगर बेटा ओशन के साथ कन्वर्जेंस हो रहा है तो आइलैंड आर्क देखने को मिलेगा। अगर वो लेयर बेटा कॉन्टिनेंट के साथ मतलब कि सबडक्शन हो रहा है, एक लेयर बेटा कॉन्टिनेंट ये प्लेट है उसके साथ अगर सबडक्शन हो जाएगा तो बेटा आपको क्या मिलेगा, continental arc. So this one will be continental arc, continental arc. So आपका अभी काम है बेटा आंसर बता दो अभी 11 नंबर क्या आएगा। So I is equal to 1, okay, island work, island arc I, okay, two I जो है मिड ओशनिक रीच, थर्ड जो है बेटा आपका क्या है, continental arc, okay, C third is indicate what, continental arc, and 4 is indicate the rift zone. Okay, so this one will be the right answer. बहुत ही सही जा रहे हो बेटा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, in an undulated topography, in an undulated topography a set of uniformly inclined beds of V shape outcrop pattern with the apex pointing downstream in a valley, this indicate what? बेटा ये क्वेश्चन कहां से आया है आपको पता होना चाहिए, भीस रूल, भीस रूल बहुत सारे बच्चों को ये पता नहीं होगा शायद, बट कोई बात नहीं। आप केएम बांगर में जो स्ट्रक्चरल सेक्शन दिया गया है ना, मैं ज्यादा बहुत ही बड़ा बड़ा बुक की नाम नहीं बोलूंगा, मैं जो बेसिक बुक है ना उसी से ही आप सब कुछ कर सकते हो, मतलब उसका स्ट्रेटेजी आपको बताने वाला हूं। ओके, सो बेटा आपका वीएस रूल को थोड़ा बहुत वहां पे 3-4 लाइन ही है, थोड़ा सा रीडिंग कर लेना, और डायरेक्ट क्वेश्चन बेटा वहीं से ही है, डायरेक्ट क्वेश्चन बेटा वहीं से ही पूछा गया है। ओके, सो यहाँ पे क्या बोला है बेटा आप देख सकते हो कि in undulated topography a set of uniformly inclined beds of V shape outcrop pattern with apex pointing downstream. Apex बेटा डाउनस्ट्रीम को पॉइंट कर रहा है, इसका मतलब यही है बेटा the deep of the bed is more than the slope of the valley, the deep of the bed is more than the slope of the valley. तो आपको इस क्वेश्चन को आराम से अटेम्प्ट करने के लिए कोई भी स्ट्रक्चरल बुक में दिया जाता है, लेकिन मैं बेसिक सा बुक आपको बता रहा हूं, केएम बांगर को थोड़ा फॉलो कर लेना। डायरेक्ट क्वेश्चन वहां 50% question are coming from the basic book like GB Mohapatra and आपका केएम बांगर। ओके, देन बाकी सब अलग है, इसीलिए एग्जाम से पहले 2 दिन पहले क्या करना बेटा, आपको थोड़ा वो बेसिक बुक को फॉलो करके ही जाना। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा आपका silica rich viscous magma often produce, silica rich जो भी विस्कोस मैग्मा होते हैं, स्ट्रेटोवोल्केनो नहीं होंगे क्योंकि सील्ड वोल्केनो भी नहीं, फिशर इरप्शन आपको बासाल्टिक मैग्मा पे ही देखने को मिलेगा। डोम, तो right answer will be dome. Okay, सो नेक्स्ट हम चलते हैं बेटा यहाँ पे। नेक्स्ट डायरेक्टली डायग्राम से दो डायग्राम यहाँ पे डायरेक्टली पूछ लिया। So identify the fault in the diagram. आपको पता है ये बेटा एक, अ, फुट वॉल साइड है, ये बेटा hanging wall side. Hanging wall side when moving downward then that fault will be known as what? Normal fault. So I is a normal fault. Then बेटा ये आपको देख रहे हो ये एक स्ट्राइक स्लिप फॉल्टिंग हो रहा है, बट बेटा जो मूवमेंट हो रहा है मतलब कि एंटी क्लॉकवाइज मूवमेंट हो रहा है। जब एंटी क्लॉकवाइज बेटा मूवमेंट होगा, इस मूवमेंट को क्या बोलते हैं? सिनिस्ट्रिकल, सिनिस्ट्रियल स्ट्राइक स्लिप फॉल्ट। मूवमेंट को क्या बोलेंगे बेटा हम? Sinistral strike slip fault. Okay, और ये पता है आपको जो हैंगिंग वॉल है वो बेटा अपवर्ड मूविंग कर रहा है with respect to the foot wall. So this will be known as what? Reverse fault. So the right answer will be 14 number B. 14 number B will be the right answer. Okay, हाँ थोड़ा सा यहाँ पे माइनिंग से क्वेश्चन पूछ लिया। A mine excavation mode, sorry, ये माइन एक्सा, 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 सॉरी, <laughs> मतलब मुंह में नहीं आ रहा है। A mine excavation made along the strike of 2 meter thick tabular ore body dipping 30 degree is known as. एक बेटा आपका ओर बॉडी जो कि 30 डिग्री डिप कर रहा है, एक बेटा ओर बॉडी जो कि आपका 30 डिग्री डिप कर रहा है, ओके, वहां पे बेटा एक एक्सकवेशन आप कर रहे हो, ओके, 2 मीटर थिक का। सो इसको हम क्या बोलते हैं बेटा? शाफ्ट क्या है? वर्टिकल, मतलब वर्टिकल, क्रॉसकोट नहीं, crosscut is something different. Okay, the right answer will be drive. Okay, एक मतलब कि माइंस को उसके तक पहुंचने के लिए जो हम ड्राइव करते हैं ना, इसको हम मतलब कि जो होल करते हैं ना, इसको बेटा हम क्या बोलते हैं? ड्राइव। वो भी स्ट्राइक के लॉन्ग, स्ट्राइक के डायरेक्शन पे हम ड्राइव कर रहे हैं तो उसको हम क्या मतलब बोल रहे हैं बेटा? ड्राइव बोलते हैं। स्ट्राइक के डायरेक्शन में होल कर रहे हैं उसको हम ड्राइव बोलते हैं। Okay, so this one will be the right answer. Next question आ जाओ बेटा। एन ओर बॉडी, इकोनॉमिक्स से फिर से क्वेश्चन पूछ लिया। An ore body showing saddle reef structure is formed by saddle reef. आपको पता है बेटा कि एक डाइक के अंदर एक मतलब कि ऐसे ऐसे, सॉरी सेडल मतलब कि लाडर वेन डिपॉजिट बोल दिया आपको। सेडल रीफ बेटा फोल्डेड स्ट्रक्चर पे आपको जनरली देखने को मिलेगा। जनरली ये फीचर है हाइड्रोथर्मल प्रोसेस से आपको देखने को मिलता है। Okay, an ore body showing saddle reef structure is formed by hydrothermal process. So hydrothermal process is the right answer. In block diagram select the most suitable site amongst 1 2 3 4. 1 दिया गया है, 2 दिया गया है, 3 दिया गया है बेटा, 4 दिया गया है। एक आप कंस्ट्रक्शन बना रहे हो किसका? टनल का। टनल जहां पे बनाओगे बेटा वो सेफ जगह होना चाहिए, कहीं फॉल्ट जोन पे कभी बनाओगे क्या? So this will not be a right answer. Third पे नहीं होगा, देन बेटा आप एक शियर जोन पे जहां पे शियरिंग हुआ है तो वहां पे वीक रॉक मिल जाएंगे बेटा, थर्ड फोर्थ भी बेटा नहीं होगा आपका। ओके, एक फोल्डेड, हाईली फोल्डेड एनवायरनमेंट पे आप बनाओगे क्या? सो सेफेस्ट विल बी थोड़ा सा यहाँ पे आप देख सकते हो। Okay, so this one will be the safest environment. So two I B will be the right answer, B will be the right answer यहाँ पे। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा बेटा 18 number, match the following metal listed in group 1 and group B. आपको कुछ और मिलेगा बेटा, जो कि मतलब कि कॉपर का और पता होना चाहिए, मैंगनीज का बेसिक का बारे में तो आपको पता होना चाहिए। तो जो बेसिक होता है जैसे कि मैंगनीज हो गया, मैंगनीज का क्या होगा बेटा, और कॉपर हो गया, तो कॉपर का क्या होता है बेटा, कॉपर का एक बोरनाइट एक और होता है, कोच मतलब कि चाल्कोसाइड हो गया, कोवेलाइट हो गया, बोरनाइट भी। देन आपको पता होना चाहिए मैंगनीज, मैंगनीज का बेटा एक होता है पायरोलुसाइट। ओके, ये दोनों आपको पता होना चाहिए। क्या आपको पता है, इन दोनों से ही आप आंसर निकाल सकते हो अगर आपको पता नहीं है टीन एंड टंगस्टन, क्योंकि बट मेरा एक रिक्वेस्ट है बेटा, हर साल ये टीन एंड टंगस्टन से क्वेश्चन पूछता है, तो इस टॉपिक को थोड़ा सा देख लेना। ओके, तो अगर आपको पता है कॉपर एंड मैंगनीज तो डेफिनेटली आप आंसर निकाल सकते हो। देखो आईवी, आईवी क्या होगा बेटा आपका पायरोलसाइट। ओके, आईवी क्या होगा बेटा आपका पायरोलसाइट, जो कि क्यू एंड क्यू दो आंसर है। देन आपको और एक है कॉपर के बारे में एस दिया गया है बेटा, 3 will be the S. So right answer आपको पता भी नहीं है सब कुछ, so this one will be the right answer. तो यहाँ पे बेटा जो टीन होता है वो बेटा कासिटेराइट को बिलोंग करता है, और जो बेटा हमारा टंगस्टन होता है ना वो बेटा आपका सिलाइट को बिलोंग करता है। थोड़ा सिलाइट के बारे में देख लेना, कल भी हम इसके बारे में डिस्कशन किए थे, जो कि एक फ्लोरोसेंस मटेरियल होता है। ओके, चलिए बेटा हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Which of the following mineral is correctly matched and its optical property? Sillimanite is isotropic. कब बन गया भाई सिलिमानाइट आइसोट्रोपिक? सिलिमानाइट आपको पता होना चाहिए, this is purely orthorhombic. Okay, this is purely orthorhombic. Then orthoclase has high relief, कब? ये भी नहीं है, ऑर्थोक्लेज हाई रिलीफ नहीं होगा बेटा, लो रिलीफ ही होता है जनरली ऑर्थोक्लेज में। पायरोक्सिन नियरली ऑर्थोगोनल क्लीवेज, हाँ ये सही हो सकता है क्योंकि उनका क्लीवेज बेटा 87 से लेकर 90 डिग्री तक, 92 या 3 डिग्री तक वेरी करता है। हाँ ये नियरली होता है। और बेटा जो गार्नेट होता है वहां पे लामेलर, प्लाजियोक्लेज होता तो हम देख लेते, but garnet is not belongs to lamellar twinning, twinning भी। सो बेटा देखो यहाँ पे जो राइट आंसर होगा sillimanite is not isotropic, orthoclase has not high relief, और जितने मिनरल होते हैं सिलिका एल्यूमिनियम रिच होते हैं, इनका बेटा रिलीफ थोड़ा सा लो ही होता है। अगर मिनरल पे बेटा एम जी एफ ई का परसेंटेज ज्यादा आ रहे हैं तो बेटा वहां पे relief birefringence refractive index will be high, okay, commonly generally. So यहाँ पे right answer will be pyroxene.
पायरोक्सिन में आपको नियरली ऑर्थोगोनल क्लीवेज देखने को मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डायरेक्टली हर साल क्वेश्चन पूछता है बेटा मेटामॉर्फिक फेसिस से। The mineral coesite is expected to stable in which of the following metamorphic phases. तो यहाँ पे देखो बेटा प्रेशर रिच भी होना चाहिए और टेम्परेचर भी आपको थोड़ा बहुत मिलना चाहिए। So the mineral coesite is expected stable in में इक्लोगाइट, हाई टेम्परेचर मतलब कि सॉरी प्रेशर ज़्यादा होना चाहिए और टेम्परेचर भी। तो यहाँ पे इक्लोगाइट ही ऐसा है। ब्लूसिस्ट में बेटा ओनली प्रेशर है, लेकिन ब्लूसिस्ट में टेम्परेचर भी रहना चाहिए बेटा। Okay, so C will be the right answer, but थोड़ा सा मैच कर लेना, सी थोड़ा सा मतलब कि उसके आंसर के साथ मैच कर लेना बेटा, आंसर मिल जाएगा आपको। Okay, eclogite is the right answer. तो नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा हमारा टेबल से। In given phase diagram the sequence of mineral crystallizing form a magma of composition X. बेटा एक्स से हमारा मटेरियल क्रिस्टलाइज कर रहा है, जब एक्स से बेटा मटेरियल क्रिस्टलाइज करेगा, यहाँ पे कंपोजिशन क्या है, अनॉर्थाइट पहले मिलेगा, द मिनरल अनॉर्थाइट प्लस क्या मिलेगा बेटा, लिक्विड मिलेगा। यहाँ पे अनॉर्थाइट मिलते मिलते इधर मतलब कि कंपोजिशन इस तरफ मूवमेंट करेगा, बट द टेम्परेचर जब यहाँ तक पहुंच जाएगा बेटा, अनॉर्थाइट तो मिल रहा है बेटा, उसके साथ क्या मिलेगा finally, anorthite will gives rise to diopside. No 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 no, okay 21 यहाँ पे बेटा क्या मिलेगा, पहले हमारा अनॉर्थाइट क्रिस्टलाइज करेगा इस पॉइंट से, और यहाँ पे बेटा लिक्विड मिलता रहेगा, बट उसके बाद लेटर ऑन क्या मिलेगा हमें बेटा, anorthite plus diopside. Okay, so the right answer will be B, B will be the right answer here. Okay, next बेटा हमारा जो क्वेश्चन है स्टेरियोनेट से पूछा गया है। स्टेरियोनेट बहुत ही एक इंपॉर्टेंट पार्ट है। स्टेरियोनेट मतलब कि आपको पता होना चाहिए, एक बीटा डायग्राम होता है, एक बेटा पोल डायग्राम होता है। यहाँ पे ये जो डायग्राम है ये किसके बारे में दिया गया है बेटा, पोल के बारे में। ओके, यहाँ पे जो डायग्राम है किसके बारे में पूछा है बेटा, पोल के बारे में। सो, आपको उसी के हिसाब से ही मतलब कि आंसर करना पड़ेगा। In the given stereo plot pole to three bedding plane, three bedding plane are given, plotted as 0.123. Okay, plotted as 0.123. Correct order of increasing dip. देखो बेटा, कोई भी अगर प्लेन पेरीफेरी पे आपको देखने को मिल रहा है, इसका मतलब बेटा उसका जो डीप होता है बहुत ही कम होता है।
मतलब कि यहाँ पे बेटा एक प्लेन का बेटा पोल ये पॉइंट ही होता है ना, सो ये पॉइंट सेंटर पे है, मतलब इसका जो प्लेन होगा बेटा किसी ना किसी पेरीफेरी पे होगा। सो यहाँ पे जो सबसे लोएस्ट होगा ना बेटा, लोएस्ट डीप किसका होगा, आई का होगा बेटा, आई का बेटा सबसे लोएस्ट डीप होगा। उसके बाद हमारा ये पोल टू आई का भी बेटा उसके बाद, और थ्री आई सबसे मतलब कि पेरीफेरी के पास लगा हुआ है पोल, तो इसका मतलब उसका जो प्लेन है सेंटर के आसपास होगा, तो इसलिए ये थर्ड वाला answer. So right answer will be A, 22 right answer will be A. और ज्यादा नहीं क्वेश्चन करूंगा बेटा, ओके, नहीं तो लेंथी हो जाएगा थोड़ा वीडियो। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा, सो यहाँ पे आपको क्वेश्चन समझ में आना चाहिए कि जो लाइन, जो प्लेन सेंटर के आसपास देखने को मिलता है वो बेटा क्या होता है कि बहुत ही हाई डीप होता है। जो बेटा पेरीफेरी के पास रहेगा जो लाइन, वो बेटा बहुत ही लो, और इसको बेटा पोल ड्रॉ करोगे, पोल उसी के ऑपोजिट होता है बस, इसीलिए बेटा the answer will be 1 2 3, 1 2 3। शाबाश, बहुत बच्चे आप सही कर रहे हो बेटा, मुझे अच्छा लग रहा है आप मतलब कि पोल स्ट्रक्चरल Geology इतना अच्छे से आपको पता है, बहुत सही। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा, size of kettle lake. Kettle lake बेटा एक आउटवाश प्लेन पे जो फीचर होता है ना ग्लासियर का लास्ट स्टेज पे, इसको हम क्या बोलते हैं, एक डिप्रेशन बनता है ना बेटा, उसको हम क्या बोलते हैं, केटल लेक बोलते हैं। So the kettle lake depend upon size of the sediment carried by the glacier, width of the glacier, width के बाद कुछ फर्क नहीं पड़ेगा बेटा, height of the valley through which the glacier moves, size of the buried rock, no ये भी नहीं होगा, ये तीन नहीं होगा बेटा। The right answer will be A, the right answer will be A. Okay, थोड़ा सा क्वेश्चन बेटा टॉपिक वाइज मैं चाहता था, बट जाम पे बेटा जो क्वेश्चन टॉपिक वाइज थोड़ा सा नहीं आता है, ओके, तो इसीलिए थोड़ा सा आपको दिक्कत होने का बहुत चांसेस है। बट अगर इसको भी कर लोगे ना बेटा, हर साल क्वेश्चन किसी ना किसी तरीके से रिपीट होता है, तो डेफिनेटली बेटा आपका 20% क्वेश्चन बेटा रिपीट ही होगा हर साल, याद रखो जाम पे। सो आपका स्कोर बेटा 20% डेफिनेटली अगर इसी क्वेश्चन को भी करके जाओगे ना, आने वाले समय पे जब एग्जाम नजदीक आएगा बेटा, मैं न्यूमेरिकल भी स्टार्ट करने वाला हूं, तो डेफिनेटली आप बेहतर ही कर पाओगे। ईच एंड एवरी न्यूमेरिकल को मैं आसान लैंग्वेज में समझाऊंगा बेटा, क्योंकि और जितने भी न्यूमेरिकल का फॉर्मूला होता है उसको भी मैं बता दूंगा, तो कि आपका मतलब कि मतलब कि एवरेज बेटा 60 टू 70% क्वेश्चन फ्रॉम प्रीवियस ईयर ही आप अटेम्प्ट कर पाओगे। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को अगर अच्छे से कर लिया ना बेटा, आसानी से आप 70 टू 60% क्वेश्चन आसानी हो जाएगा आपके लिए। सो डेफिनेटली क्वेश्चन को हर टाइम फॉलो करो, और क्वेश्चन पे जो भी चीज आपको दिक्कत हो रहा है, जहां पे भी आपको लग रहा है कि हाँ यहाँ पे मैं थोड़ा वीक हूं, तो डेफिनेटली उस टॉपिक को अटैक करो, और जितना अटैक करोगे, जितना, जितना उसके साथ रहोगे ना बेटा, वो आपको आसान होता जाएगा। अगर आसान हो गया तो डेफिनेटली जाम में सिलेक्शन शुरू।
ओके, कोई भी लड़ाई बेटा आपको मतलब कि मेहनत करके ही हासिल किया जाता है, और आपके सामने तो बहुत बड़ी लड़ाई है और प्रॉब्लम तो बहुत सारे हैं, क्योंकि क्लास नहीं हो रहा है, online में सब कुछ दुनिया चल रहा है बेटा। ओके, कोई भी फिजिकल एक्टिविटी नहीं, कोई भी प्रैक्टिकल ट्रेनिंग नहीं, फिर भी आप Geology लेके मतलब कि लाइफ के साथ क्या मतलब कि सिचुएशन ही ऐसा है, क्या कर सकते हैं। सो इस सिचुएशन को हैंडल करना आपके मतलब कि अभी जो टाइम है बेटा, आपको सिचुएशन को हैंडल ही करना है और लड़ाई के लिए तो तैयारी होना है। लड़ाई छोड़ नहीं सकते ना बेटा। ओके, क्योंकि आप नहीं लड़ोगे तो और कोई लड़ लेगा, तो इसीलिए बेटा आप क्यों नहीं लड़ोगे। थोड़ा सा मेहनत होगा, थोड़ा सा पसीना निकले निकलेगा बेटा, नहीं तो सब कुछ आसान। जब मतलब कि रिजल्ट निकलेगा ना बेटा, वो वाला मतलब कि बहुत ही आपको सेटिस्फाई रखेगा। ओके, क्योंकि मेहनत बेटा आप किए हो ना तो डेफिनेटली आपको मिल जाएगा रिजल्ट, कोई डरने की कोई बात नहीं। ओके, और टाइम को बेटा यूटिलाइज करो। ओके, मैं रोज आऊँगा, रोज कुछ क्वेश्चन डिस्कशन करेंगे, रोज आपको कुछ सीखने को मिलेगा। अगर कहीं पे भी आपका डाउट है डेफिनेटली आप ग्रुप पे भी मैसेज सेंड कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, मैं ट्राई करूंगा उसका रेफरेंस देने के लिए, उसका बताने के लिए। ओके, और किसी भी टॉपिक में आपको लग रहा है कि वीक हो तो उस टॉपिक को छोड़ना ही मत, इंटरनेट पे सब कुछ मिल जाएगा बेटा, नोट मिल जाएगा।